और सबका विकास इन सभी को लेकर के चलने की जो भरतिय जंता पार्टी की घोसित नीती रही है कि हमने सबका साथ भी लिया, सबका विकास भी किया, सबका साथ और सबके विकास के मात्यम से सबके विश्वास को अरजित भी किया ये जनादेश उस विश्वास का प्रतीक है और सब के प्रयाज से उत्तर प्रदेश जैसे राज्य को देश के संब्रिदितम राज्यों में स्थापित करेंगे यह जो संकल्प और जो विजन प्रधान मंत्री मोधी जी का है उस पर जनता जनारदन की ये मोहर है आज के स्चुनाव ने एक बार फिर से प्रदेश के दंभी नकारात्मक सोज और अपनी बिंद्वनसात्मक गद्रविधियों के लिए कुख्यात ताक्तों को और प्रिवारवादी ताक्तों को एक बार फिर से इस पश्ट संब्रेश जनता जनारदन ने दिया है के उत्तर प्रदेश के चनता अप्रिवारवादियों जातिवादियों सामप्रदाईक उनमात को भड़काने वाले पेसिवर माभ्या और अप्राधिक प्रविधिके तत्तों को प्रस्रे देने वाले राजनितिक दलों को किसी भी प्रकार से स्विकार करने को तैयार नहीं है यह चुना भारती चंता पार्टी के नित्रत्व में एक सकारात्मक सोज सरसमावेसी विकासोणमक ता गरीब कल्यानकारी योजनाओं को आगे बढ़ाने के अभ्यान का भारती चंता पार्टी के प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन को आगे बढ़ाने का एक अभ्यान है और जन्ता चनारदन के आश्रीबाद ने इस विजैक स्री के माध्यम से उत्तर प्रधेश के अंदर 2024 के विजैक स्री के लिए एक दूरकामी संदेश भी दिया है के 2024 में भारती चंता पार्टी उत्तर प्रधेश के अंदर प्रचंड बहमत के साथ उत्तर प्रधेश के अंदर असी लोकसभा सीटों में से असी से असी सीटों के ओर विजै स्री के ओर अग्रसर हो रही है या आज की विजै ने या संदेश भाग अस्पश्ट रूप से सभी के सामने प्रस्टुत किया है मैं आज की स्विजै के लिए अपने दोनों प्रत्यासियों को से दिनेस लाल यादो निरोवा को और से घंस्याम सिंग लोधी दोनों प्रत्यासियों के बिजै स्री के लिए उने इरदे से बड़ाई देता हूँ मैं भरती चन्ता पार्टी के उन सभी कारेकरताओं को जिन कारेकरताओं ने अथक परिस्रम करके इस भीशन घर्मी में परिस्रम करके इस उनौति पूण लड़ाई को विजय स्री में बदलने में अपना योगतान दिया बोध प्रबंदन के माध्यम से लोगतांत्रिक लड़ाई को कठिन से कठिन चुनौती को भी अपने पक्स में करने के जिस संकल्प के साथ वे पहले दिन से टड़ गए थे उस के लिए मैं भारतिय जन्ता पार्टी के सभी कारे करताओं को धिर्दै से इसके लिए अविनंदन करता हूँ बारती जन्ता पार्टी के प्रदेश और गेंद्रिय संगठन को जिनोंने इस सुनाओं में प्रदाविकारियों को बेहतर तरीके से लगा करके प्रदेश के अंदर प्रदेश अध्यक्स जी के नित्रुत्तों में प्रदेश संगठन महामंत्री से सुनेल वंसल जी के पर विवस्ति तुरूप से लगा उन सभी कार्यकरताओं को और राश्तिय अध्यक्स C.J.P. नड़ा जी के नित्रित्व में माने ग्रह मंत्री श्यमित साहजी के मार्क दर्शन में सभी कार्यकरताओं ने केंद्रिय पदाधिकारियों ने भी मिलकर के यहाँ पर राज्य के अपने कार्यकरताओं का मारक दर्सन किया उन सब को मैं हिर्दै से आभार वेक्त करता हूँ प्रदेश सरकार के हमारे मंत्रियों ने रामपूर में सी सुरेश खन्ना जी के नित्रत्व में और आजमगड में से सूरे प्रताप साही जी के नित्रत्व में हमारे मंत्रियों ने मान्य सांसदों ने मान्य विधायकों ने वहाँ पर पार्टी के कारेकरता की रूप में कारेकरते हुए बूद प्रवंदन को बहतर तरीके से आगे वढ़ाने के लिए वहाँ के स्ताने कारेकरताओं के साथ मिलकर किस कारेकरम को आगे बढ़ाया है इन दोनों मंत्रियों के नित्रत्व में सभी मंत्रियों को प्रदेश और केंदर सरकार के मंत्रियों को मानने असांसद मानने विधायकों को इन सब को भी मैं हिर्दे से धन्यबाद देते हुए अपने S.C. नित्रत्वा आदनिय प्रधानमंत्री जी नरेंदर मोधी जी को जिनके नित्रत्व में भारतिय जन्ता पार्टी निरंतर जीत की और अग्रसर है और निरंतर एक नई जीत के माद्यम से एक नया रिकॉर्ड प्रस्तुत करती है आदनिय प्रधानमंत्री जी का S.C. नित्रत्वा और उनके विजन के आधार पर हम लोग निरंतर अग्रसर हैं आगे बढ़ रहे हैं आज की विजेश्री उसी विजन का प्रधानम है जो आदनिय प्रधानमंत्री जी ने भारतिय जन्ता पार्टी के एक-एक कारिकरता को दिया है मैं एक बार फिर से इस पूरी जीत के लिए आजमगर और रामपुर की जन्ता का भी हिर्दे से आभार बेक्त करता हूं कि उन्होंने भारतिय जन्ता पार्टी पर विश्वास बेक्त किया और अपना अस्रीबाद जिस विश्वास के साथ भारतिय जन्ता पार्टी के प्रत्यासियों को दिया है मैं उन्हें इस बात के लिए आस्वस्त करता हूं कि भारतिय जन्ता पार्टी कि हमारे जीते वह जो प्रत्यासी हैं यह जन्ता की आकांसाओं के नुरूब इन छेत्रों के विकास करने के लिए पूरा योगना देंगे और इस बात का भी मैं आश्वासन देता हूँ कि किसी भी प्रकार की भेदभाव से परे सब का साथ सब का विकास, सब का विश्वास और सब के प्रयास के भावनाओं के साथ इन दोनों छेत्रों के भी समक्र विकास के लिए सरकार पूरी मस्बूती के साथ कारे करेगी, कारे की है और आगे भी कारे करेगी एक बार फिर से मैं सभी कारे करताओं को और जनता जनारदन को इस जीत के लिए हुरते से विनंदन करता हूं दोनों प्रत्यास्यों को